तो गैसे क्या आपको भी camera open करने पे green dot मिल रहा है या फिर आप किसी को whatsapp वीडियो कोल कर रहे है और फिर i-do कोल कर रहे है इस screen recording कर रहे है तो ऐसी जगों पर भी अगर आपको भी green dot का sign मिल रहा है तो आप इस video को end तक देखना मैं को complete चीज़े बता हूं का इस green dot के बारे में कि actual में green dot है क्या क्या हम इसको बंद भी कर सकती है और किसी से हम call पर बात कर रहे हैं क्या यह green dot आ रहा तो मतलब हमारी call हो गया record हो रही है ऐसे बहुत सारी confusion है जो दूर होंगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको green dot के टोटल चीज़े बताऊंगा जो आपके लिए काफी helpful होगी अगर आपके भी phone में green dot आ रहा है सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूंगा मेरा एक phone है इसके अंदर में green dot यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा और यह green dot sign जो यहाँ पर द दिख करता है अगर वीवो का access करता है वेंग यूज़ बाइ camera का दिखाता है वेंग यूज़ बैए microphone दिखाता है ओपो का यूज़ करते हो उसमें I think microphone access है संथिंग कुछ दिखाता है camera access दिखाता है तो यह चीज़े डिपेंड करती है company बास companies उसी तरीके से आता है तो अब क्या हो रहागी गूगल का एक option है जो सभी फोनों में अल्मोस आपको देख रही है क्योंकि आपको पता है कि जो इसका OS है जब अंड्रोइट फोनों का वो गूगल का ही है तो अपनी हिसाब से जो चीज़े उसने modification करी है वह यह green dot का उसने करा हुए green dot actually security purpose के लिए हमें दि green dot आ Random efficiency कि यूँ आ रहा है घाकंट होना च ότι activities आपके साथ गरणभी हो सकती है तो चलो क्लों समझते में एक ठीक्रीजन को समझते क्या ग्यानДаut है परए चल को में ब्रूर में घ्र करती है तब ईसटों करते बने घुरी यह जरूरीไมpe माइक लगा के या फिर उसको रिकोर्ड कर रहे हो वाइस तभी यूज कर नहीं वाटसप पर कोल कर रहे हो तो भी माइक्रोफोन अक्सेस हो रहा है किसी को एडियो कोल कर रहे हो तब भी वहाँ पर माइक्रोफोन अक्सेस हो रहा है केमरे के साथ video recording के साथ microphone access कर रहे हो voice recording कहीं भी कर रहे हो तो कुछ company's skin recording पर free है उस पर नहीं आती है लेकिन बहुत हो में तो साभी जगे आता है जहाँ पर आप microphone का access की है वहाँ पर आना सुरू हुआ तो इस case में आपको समझना हो कोई से indicator light है इंडिकेटर का काम करता है बस इंडिकेट करता है जब आप camera को चलाएंगे तो camera का sign आजाएगा microphone चलाएंगे microphone का sign आजाएगा तो इससे आप यह समझ पा रहे हैं कि indicator light है जो हम इंडिकेट करता है कि हम क्या चीज़े access कर रहे है तो यह हमारे security के लिए कैसे helpful है देखो मैं आपको बताता हूँ मालेज़े जब यह इंडिकेटर वाला system नहीं था तो बहुत सारी ऐसे third party applications होती है जो without आपके permission को camera को access करती है तो जब access करती है camera को तो उसमें पहले sign नहीं था अगर ऐसी condition में access करेंगी तो यह sign वहाँ पर आएगा तो आपको यह पता चलना चाहिए कि हम camera तो access कर नहीं रहे है फिर camera green road के अंदर कैसे आ रहा है तो यह आपके लिए alert वाला system है alert means कि आपको इससे alert होना है कि अगर हम camera चला नहीं रहे है फिर camera का sign उस box के अंदर आ क्यों रहा है आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है अराम से यूज करिए लेकिन जब कोई चीज अक्सस नहीं कर रहे है continuously green road आ रहा है और microphone option दिखा रहा है फिर camera दिखा रहा है मतलब आपके phone में कोई applications है जो आपके without permission आपको सुन सकती है इससे आपका बहुत loss हो सकता है तो ऐसी भी भी conditions आए phone को completely internet connection को बंद करेके factory data reset कर ले और courses करें जो भी applications इंस्टोल करें वो play store कोई genuine applications हो ना कि आपको chrome browser की applications होगरा को डालनी है यही सारी चीज़े fraud बाजी करती है applications तो इस चीज़ का ध्यान रखे तो यह आपके लिए helpful है तो इससे कोई दिक्कत नहीं और इसको बंद नहीं कर सकते है ध्यान देना यह सभी company हो में आ रहा है इसको बंद नहीं कर सकते है नहीं call recording को गया करता है बस आपको indicate करता है कि आप camera चला रहे है या फिर microphone चला रहे है डिपेंड यह करता है कि चला रहे है तो आ रहा है और नहीं चला रहे है तो आ रहा है तो ऐसे केसर में आपको बंद ध्यान रखना है अगर चला रहे है तो आ रहा है कोई दिक्कत नहीं नहीं चला रहे है तो आ रहा है आ तो दिक्कत हो सकती है तो मैंने मैंतर ब्रदा उसकी मदद से इसे सोल भे आप कर पाएंगे आसानी से